हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप यू गाइस आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आ गया है संडे, वक्त होता है हैशटैग AskEV का, जिसमें कि आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड हम सवालों के आंसर देते हैं। साथ ही कुछ नई नई ईवी अपडेट्स भी हैं आज की इस वीडियो में, जो कि मैं आपके लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से दबाएं। तो दोस्तों सबसे पहले न्यूज आ रही है बजाज कंपनी की तरफ से। यहाँ पर बजाज कंपनी ने भी अपने bajaj chetak electric scooter की प्राइस को कट डाउन कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सभी कंपनी जहाँ पर अपने एक सस्ता electric scooter लेकर आ गई है, जैसे कि एथर 450 एस लॉन्च हो गया है, ola S1 X लॉन्च हो गया है, तो यहाँ पर बजाज कंपनी ने अपने scooter के प्राइस को सीधे ही कट डाउन कर दिया है। यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का प्राइस कट हो गया है bajaj chetak electric scooter में, जिसके बाद में इस scooter की प्राइस एक लाख तीस हजार रुपए हो गई है, जो कि काफी बड़ा डिस्काउंट है। हालांकि यहाँ पर एक थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी, इस electric scooter को अगर आप आज बुक करते हैं ना, तो इस scooter की जो डिलीवरी है वो दो से तीन महीने के बाद देखने को मिलेगी, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। बाकी ओवरऑल इस scooter की जो प्राइस है, इसकी रेंज वगैरह आपको सब कुछ काफी अच्छी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों अब गवर्नमेंट ना electric व्हीकल की जो स्वैपिंग स्टेशन है उन पर थोड़ा सा फोकस करने वाली है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी लोग हैं ना अब electric व्हीकल इसलिए नहीं लेते क्योंकि जो इनका चार्जिंग टाइम है ना वो काफी ज्यादा है, इसलिए लोग यहाँ पर मूव नहीं हो रहे हैं electric व्हीकल की तरफ। तो यहाँ पर सरकार अब जो स्वैपिंग स्टेशन है उन पर ज्यादा फोकस करेगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों एक चाइनीज बैटरी मेकर कंपनी है सी ए टी एल, जो कि टेस्ला को भी अपनी चार्जिंग टेक्नोलॉजी और बैटरी देती है। इन्होंने अब बैटरी को चार्ज करने का एक नया फॉर्मूला निकाल दिया है, जो कि है सुपर कंडक्टिंग इलेक्ट्रोलाइट फॉर्मूला। इस फॉर्मूला से 400 किलोमीटर की जो रेंज है वो सिर्फ यहाँ पर 10 मिनट में चार्ज की जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, 10 मिनट की चार्जिंग में यहाँ पर 400 किलोमीटर की रेंज आपको देखने को मिलेगी, जो कि काफी ज्यादा फास्ट है। वहीं इस नए चार्जिंग सिस्टम को यहाँ पर टेस्ला सबसे पहले अपनी कार में इंप्लीमेंट करने वाली है, जो कि नेक्स्ट ईयर तक हमें देखने को जरूर से मिल जाएगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों gogoro कंपनी एक इंडिया में काफी अच्छे से अपने पैर पसार रही है, क्योंकि इनकी बैटरी स्वैपिंग टेक्नोलॉजी काफी ज्यादा फास्ट एंड रिलायबल है, जिसमें कि अब इन्होंने स्विगी के साथ में भी पार्टनरशिप कर ली है। वहीं स्विगी के head of operation Mihir Shah ने भी बताया है कि स्विगी 8 लाख किलोमीटर एवरी डे डिलीवर करवाता है अपनी electric व्हीकल से, जो कि काफी बड़ा नंबर हो जाता है। इसी को देखते हुए gogoro कंपनी के सीईओ हॉर्स लुक ने भी अब इनके साथ में पार्टनरशिप करने के लिए बोल दिया है। तो यहाँ पर स्विगी के साथ में अब gogoro की पार्टनरशिप हो गई है। इससे पहले जिप electric के साथ में इनकी पार्टनरशिप हुई थी। तो gogoro कंपनी यहाँ पर बी टू बी में काफी अच्छा काम कर रही है। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों लास्ट वीक जो ola का इवेंट था ना वो काफी धमाकेदार था। यहाँ पर काफी सारे लॉन्चेस किए गए थे। यहाँ पर कंपनी ने तीन अपने नए electric scooter लॉन्च कर दिए हैं, तो टोटल अब ola electric के पास में पांच electric scooter हो गए हैं। वहीं इनमें से कौन सा electric scooter आपको लेना चाहिए, किस electric scooter में क्या कुछ फीचर मिलते हैं, किस में फीचर नहीं मिलते हैं, सब कुछ मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट करना। उसका लिंक आपको ऊपर कार्ड में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर से मिल जाएगा। इसके अलावा ola S1 pro gen 2 launch हो गया है, जिसमें कि अगेन काफी बड़े बड़े चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि सबसे पहले तो इसकी रेंज और स्पीड दोनों इंक्रीज हो गई है और इस scooter के फुटबोर्ड को फ्लैट कर दिया है। ग्रैब हैंडल इसमें चेंज हो गए हैं, जो कि चेसी में इस बार फिट कर दिए गए हैं, और डुअल सस्पेंशन आपको फ्रंट और बैक दोनों साइड में देखने को मिलेंगे। तो ये बड़े चेंजेस आपको ola s1 pro में देखने को मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप ola s1 pro Gen 1 और ola s1 pro Gen 2 में दोनों में कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैं आपके लिए एक जरूर से वीडियो बना दूंगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। इसके अलावा दोस्तों कंपनी ने यहाँ पर अपने move os 4 की भी अनाउंसमेंट कर दी है, जो कि 15 सितंबर को यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर बीटा वर्जन पहले इसका रोल आउट होना स्टार्ट होगा, उसके बाद में अक्टूबर में इसका जो स्टेबल वर्जन है वो मिलेगा। तो जो भी लोग इसका बीटा वर्जन यहाँ पर यूज करने वाले हैं ना, वो थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि इसमें काफी सारे फीचर आपको देखने को मिलेंगे move os 4 में, जिसके बाद में आपके scooter में कुछ कुछ प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकती है। तो उन सब प्रॉब्लम से आपको जूझना पड़ेगा जब तक कि इसका स्टेबल वर्जन नहीं आ जाता। और लास्ट यहाँ पर कंपनी ने अपनी चार नई electric बाइक को लॉन्च कर दिया है, जिसका प्रोटोटाइप यहाँ पर शोकेस किया गया था, जो कि नेक्स्ट ईयर तक कंपनी यहाँ पर इन सबको बनाकर तैयार कर देगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों 2024 के एंड तक 10 लाख रुपए में मिलने वाली काफी सारी electric कार आपको इंडिया में देखने को मिलेगी, जिसमें कि रेनॉल्ट क्विड अब एंट्री करने वाली है, जो कि again Tata Tiago, Citroen EC3 और MG Comet के कॉम्पिटिशन में देने आएगी, जिसमें कि हमें 300 किलोमीटर की रेंज देखने को मिल सकती है। हालांकि डासिया नाम की एक कंपनी है जो कि यूरोपियन मार्केट में सेम क्विड का electric वर्जन सेल कर रही है, जिसमें कि 295 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों टीवीएस कंपनी का जो लॉन्च इवेंट होने वाला है ना दुबई में 23 अगस्त को, उसकी अब धीरे धीरे करके काफी कुछ लीक्स यहाँ पर निकलना स्टार्ट हो गई हैं। इस इवेंट में TVS Creon को तो लॉन्च करने वाले हैं, जो कि कंफर्म होता जा रहा है। इसके अलावा भी ये काफी कुछ यहाँ पर लॉन्च करने वाले हैं। यहाँ पर TVS Creon की बैकलाइट, फ्रंट लाइट, वॉच से अनलॉक करने का फीचर वगैरह तो वीडियो काफी सारी ऑलरेडी हम देख चुके हैं, इनके ट्विटर हैंडल पर पोस्ट होती रहती हैं। वहीं अभी इन्होंने एक मल्टी स्क्रीन में चलते हुए एक वीडियो को शेयर किया है, जिसमें कि अलग अलग थीम्स देखने को मिलेगी और साथ में इस scooter में 105 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड होने वाली है। तो देखते हैं कि कंपनी क्या कुछ लेकर आती है अपने इस लॉन्च इवेंट में। अब 2-3 दिन रह गए हैं तो उसके बाद सब कुछ अनवील हो ही जाएगा। नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर इंडिया की फर्स्ट हाइड्रोजन बस 17 अगस्त से लेह सिटी में चलने लग गई है, जिससे कि अब लेह सिटी में बिल्कुल भी पोल्यूशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो कि ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट के अंदर आती है और इस बस का फ्यूलिंग स्टेशन भी सिटी में ही लगाया गया है। तो ये तो हो गई दोस्तों इस हफ्ते की ev news. नाउ बात कर लेते हैं आपके पूछे गए सवालों की। तो दोस्तों सबसे पहले कमेंट ले लेते हैं, यहाँ पर एयर प्रेशर इंडिकेटर होना जरूरी था, तो यहाँ पर ola electric ने अपने इवेंट में सब कुछ लॉन्च कर दिया, लेकिन यहाँ पर टीपीएमएस लॉन्च नहीं किया है, जो कि मुझे लगता है कि काफी अच्छा और यूजफुल फीचर है। यहाँ पर कंपनी को ये पहले ही दे देना चाहिए था अपने scooter में। यहाँ पर आप देख रहे हैं एथर ने भी बाद में लॉन्च किया है, तो एक डिवाइस मिलता है पाँच एक हज़ार रुपये का शायद वो सेल करते हैं, जिसके बाद में यहाँ पर टीपीएमएस उनकी स्क्रीन में ही दिख जाता है। तो यहाँ पर ola electric को भी यहाँ पर टीपीएमएस जरूर से अपना लॉन्च करना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, सर गूगल मैप कब दे रहा है ola? तो ola यहाँ पर गूगल मैप का यूज नहीं करने वाला, ola ने अपना ही मैप यहाँ पर डेवलप कर लिया है, जो कि काफी अच्छा है, गूगल के माफिक ही आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, scooter की स्क्रीन बंद हो गई है, स्टार्ट नहीं हो रही है, क्या करें? तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपके साथ में ये प्रॉब्लम होती है ना, कई बार आपका scooter चलते चलते बोल देता है बीच में आउट ऑफ चार्ज, तो आपको सबसे पहले scooter साइड में लगाना है, साइड स्टैंड पे लगाना है, लेकिन आपको scooter का पूरा हैंडल टर्न नहीं करना है, नहीं तो वो लॉक हो जाएगा, उसके बाद में आप उसको आगे भी नहीं खिसका पाओगे। और अगर इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है ना, स्क्रीन बिल्कुल ही डेड हो गई है, बिल्कुल नहीं चल रही है, तो आपको उस scooter को थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। उसके 5-10 मिनट बाद अगर आप scooter को थोड़ा सा मूव करेंगे ना उस लोकेशन से, तो फिर आप देखेंगे कि आपकी स्क्रीन ऑन हो गई है। तो 80% चांस होते हैं कि यहाँ पर ऑन हो जाती है, वरना तो फिर लास्ट ऑप्शन यही बचता है कि आप कस्टमर केयर पर बात करो या फिर उस scooter को वहां से लेकर आपको कहीं ना कहीं आसपास में चार्ज जरूर से करना पड़ेगा, तब जाकर आपका scooter चार्ज हो पाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, Ola S one X three kilowatt should be the perfect option, at least it is having physical key and no buggy software issue.
बात तो सही है।
नेक्स्ट कमेंट ले लेते हैं, ola के पहले दो scooter के इतनी पेंडिंग सर्विस है कि ये चार नए लॉन्च हुए हैं, उनका तो समझ ही है। Congratulation who bought Ola scooter. तो ola scooter की जो सर्विस है ना भाई, वो तो बहुत ही ज़्यादा बेकार होती जा रही है धीरे धीरे करके। यहाँ पर कंपनी ने अपने ola इवेंट में भी बोला है कि हम अपनी सर्विस को सुधारेंगे। हाँ, तो देखते हैं कि अब आगे आगे कैसे इनकी सर्विस को इंप्रूव करती है कंपनी और कैसे नहीं करती है। यहाँ पर महाराष्ट्र वगैरह में इनकी जो सर्विस है वो काफ़ी बेकार है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, ola S one pro E M I पर ले तो सब्सिडी मिलती है क्या? तो बिल्कुल सब्सिडी मिलती है। आप कोई भी ola के अलावा electric scooter भी बाय करेंगे तो आपको ईएमआई पर उसकी सब्सिडी थोड़े टाइम बाद आती है, बट आपको सब्सिडी जरूर से मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, Ola S one pro second gen के लुक्स बहुत बेकार है। तो ola S one pro के लुक्स तो सेम ही आपको देखने को मिलेंगे जेन वन एंड जेन टू के, बट जो इसका जो बैक साइड है ना मोटर का पार्ट, वहां पर आपको लुक्स बिल्कुल ही बेकार देखने को मिलेंगे। अगर कंपनी यहाँ पर बैक साइड में सिंगल सस्पेंशन ही रखती ना तो ज़्यादा बेटर होता, क्योंकि यहाँ पर कंपनी ने क्या किया है, दोनों साइड में सस्पेंशन लगा दिया है और जो मोटर वाला पार्ट है ना, जो बेल्ट ड्राइव वाला पार्ट है, उसको बिल्कुल ही ओपन छोड़ दिया है, जिससे कि यहाँ पर बेल्ट में पानी वगैरह जाता रहेगा। तो यहाँ पर जो पहले कवर था ना पूरा, उस तरीके से अगर कवर हो जाए तो काफ़ी सही रहेगा। वहीं दोस्तों Ola S one pro gen two और Ola S one pro gen one में अगर आप दोनों में कंपेरिजन एक वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, Ola S one X three kilowatt की परचेज विंडो कब तक ओपन रहेगी? तो यहाँ पर अभी तो इसको आप रिजर्व कर सकते हैं, बाकी इसकी जो पेमेंट विंडो है ना वो देखते हैं कि कब तक ओपन की जाएगी। यहाँ पर मुझे लगता है कि अक्टूबर के बाद या नवंबर दिसंबर में ही इसकी जो परचेजिंग विंडो है वो ओपन की जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, जैसे कि ola s1 pro की सर्विस के लिए ola electric ऐप से बुक करते हैं after linking Ola S one pro, तो क्या एस वन एक्स में भी कनेक्ट होगी क्या? तो यहाँ पर Ola S one X plus है ना जो, उसमें आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप उसकी सर्विस वगैरह बुक कर सकते हैं। Ola S one two और थ्री में यहाँ पर ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको इनका एक कस्टमर केयर हेल्पलाइन नंबर मिलेगा जिस पर कि आप इनकी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं कि मेरा scooter में ये प्रॉब्लम हो गई है, तो आपकी अपॉइंटमेंट यहाँ पर बुक कर दी जाएगी। तो ये तो हो गए दोस्तों इस हफ्ते के आपके पूछे गए सवाल और ev news. होप ये वीडियो आप लोगों को जरूर से अच्छी लगी। अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे कोई ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.